ऊपर के टारगेट्स क्या निकल के आ रहे हैं और क्या कहा गया है कमेंट्री में, हाउस व्यूज में?
देखिए, पहले एक कंसेंसस प्लेट आपकी स्क्रीन पर आएगी जहां पर तमाम ब्रोकरेज हाउसेस की की रिकमेंडेशंस होंगी, जिसके अंदर Credit Suisse, Morgan Stanley, Jefferies, CLSA, कोई भी बड़ा ब्रोकरेज हाउस आप मान के चलिए, सबकी तरफ से मेजर रेटिंग जो है इसको upgrade, buy, O out perform, overweight, इस तरह की रेटिंग दिखेगी। Credit Suisse out perform 1810, Morgan Stanley 1700, Jefferies 1620, CLSA 1620। इसके अलावा कुछ और नाम अगर आप देखेंगे तो विदेशी सभी ब्रोकर्स मेजरली इस पे बाय साइड पे ही चल रहे हैं। सिटी बाय करीब 1590, मैक्वेरी आउट परफॉर्म 1500, एक ईडलवाइज की एक्सेप्शनल रिपोर्ट है। 1800 का टारगेट इनका पहले होता था, इन्होंने उसको और फर्दर बढ़ा के 2122, 2120 के आसपास कर दिया। तो मेजरली सभी ब्रोकर्स तेजी की बातचीत कर रहे हैं। नंबर्स बहुत स्ट्रांग है, सबको लगता है कि डील पाइपलाइन, क्योंकि इनकी जो डील विंस हैं और डील की अभी सिचुएशन है वो अपने ऑल टाइम हाइस पर है, मार्जिन अच्छे हैं और रिसेंट जो एक बड़ी डील इनको डैमलर से मिली है उसका इंपैक्ट अभी आया नहीं है नंबर्स में, तो वो गोइंग फॉरवर्ड और देखने को मिलेगा। सेक्टर की री रेटिंग की बातचीत की है, कंपनी की री रेटिंग की बातचीत की है।
एक ना लंबी अवधि का।
वो बात अलग है कि स्टॉक में एक बड़ी तेजी ऑलरेडी देखी गई है, लेकिन उसके बावजूद ब्रोकर्स तेजी में है और उनको एक बड़े टारगेट्स यहां से दिखाई पड़ रहे हैं।
चलिए, ये तो आप
टारगेट्स क्या कहते हैं, फ्रेश टारगेट्स?
देखिए, Wipro के केस में Infosys जितना आउट परफॉर्मेंस या उतना ज़्यादा उत्साह तो ब्रोकर्स में नहीं दिख रहा है, लेकिन हाँ कुछ ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट्स में अभी भी पॉजिटिव साइड पे ही इसको काउंट किया जा रहा है। एडलवाइस की एक रिपोर्ट है और जैसे कि Infosys में उन्होंने एक सुपर बुलिश टारगेट दिए हैं, वैसे ही Wipro में भी एक सुपर बुलिश टारगेट है करीब करीब साढ़े पाँच सौ रुपए के आसपास के। इसके अलावा क्रेडिट स्विस की एक रिपोर्ट है, न्यूट्रल रेटिंग है, करीब पाँच सौ रुपए के टारगेट दिए हैं। मॉर्गन स्टैनली ने अंडरवेंट यहाँ पर रेटिंग रखी है और करीब करीब चार सौ दस रुपए के टारगेट इनकी तरफ से आए हैं। जेफरीज ने भी अंडर परफॉर्म रेटिंग दी है और करीब करीब चार सौ रुपए के टारगेट दिए और गोल्डमैन सैक्स ने तो सेल रेटिंग दी है तीन सौ अट्ठारह रुपए के टारगेट्स के लिए। तो ब्रोकरेज हाउसेस के हिसाब से एक न्यूट्रल <clears throat> या फिर मिला जुला व्यू, उनको लगता है कि नंबर्स ठीक है कंपनी के, लेकिन कुछ हद तक डिस्काउंटेड है ये सब चीजें और आगे की डील, डील पाइपलाइन पर नजर रहेगी, लेकिन more less flat flat to negative side पे नंबर्स दिख रहे हैं उनको।
ये, ये राय आप
<laughs> देखिए, अभी राजेश जी जिसकी बात कर रहे थे कि पैंतालीस रुपए का एक, एक डिविडेंड आया जो कि अब तक नहीं था इस कंपनी के साथ एसोसिएटेड। सीएलएसए ने एक रिपोर्ट निकाली है और उन्होंने भी ये बात अपनी रिपोर्ट्स में साफ मेंशन की है कि जो नंबर है उसमें पैंतालीस रुपए का dividend was a surprise. Company के लास्ट क्वार्टर के जो नंबर थे वो काफी बेहतर देखने को मिले हैं। सीएलएसए की टारगेट्स करीब करीब आठ सौ तीस रुपए पर शेयर के आसपास के हैं और उनको ये मेजरली लगता है कि कंपनी ने बहुत स्ट्रांग रिकवरी दी है अपने नंबर्स से। कोविड नाइन्टीन से पहले की और कोविड नाइन्टीन के बाद की सिचुएशन में कंपनी ने एक अच्छा रिकवरी दिखाया है और अपने बिजनेस को वापस इन लाइन लाकर दिखाया है। टीएनडी और आ, के जो लॉसेज हैं इनके, वो कारोबार में लॉस अभी भी दिखाई पड़ रहा है, लेकिन उनको लगता है कि गोइंग फॉरवर्ड यहाँ पर थोड़ा और सुधार आ सकता है और कोलकाता डिस्कॉम के जो रेगुलेटरी नॉर्म्स हैं उसमें फेरबदल का भी थोड़ा एक इंपैक्ट इनके ऊपर आएगा, लेकिन ओवरऑल सिचुएशन बेहतर है। आठ सौ तीस रुपये का टारगेट है और आगे चल के भी अगर इस तरह की डिविडेंड देता है तो स्टॉक की री रेटिंग की पॉसिबिलिटी जरूर दिख रही है।
कंपनीज हैं ऐसी जहां पर आज ब्रोकरेज एक्टिविटी आपको आती हुई दिखेगी रिपोर्ट्स के माध्यम से।
देखिए, अभी पीएसयूज की बात हो रही थी, एचएएल की, steel authority of India limited की, जो ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट्स हैं उसमें भी कुछ पीएसयूज के नाम हैं। मिसाल के तौर पे एक HPCL के ऊपर रिपोर्ट आई है गोल्डमैन सैक्स की। उनको लगता है कि बाय साइड पे रेटिंग है, करीब तीन सौ बीस रुपए के टारगेट यहाँ पे दिए जा रहे हैं। उनको बेहतर कैश फ्लो की बातचीत उन्होंने की कि इस कंपनी के कैश फ्लोज बहुत स्ट्रांग है, मार्जिन इंटैक्ट रखे हुए हैं और उनको लगता है कि आगे भी जो कैश फ्लो का सपोर्ट है वो बहुत स्ट्रांग रहने वाला है। डीप वैल्यू इस कंपनी के एसेट्स के अंदर है और इसीलिए उन्होंने एक बाय साइड की रेटिंग रखी करीब तीन सौ बीस रुपए के टारगेट, यानी कि यहाँ से अभी भी करीब सौ रुपए के आसपास का अपसाइड वो स्टॉक के अंदर देख रहे हैं। दूसरा नाम है NTPC का, मॉर्गन स्टैनली की तरफ से एक रिपोर्ट आई है, ओवरवेट रेटिंग है, करीब एक सौ चौवालीस रुपए के टारगेट वो यहां पर दे रहे हैं। NTPC के केस में उनको यहां पर भी ये बात साफ दिख रही है कि वैल्यूएशन वाइज स्टॉक काफी साउंड है, करीब चालीस परसेंट का पोटेंशियल अपसाइड इस स्टॉक में खुलता हुआ दिखाई पड़ सकता है। उनकी आय और ग्रोथ जो है इस क्वार्टर के नंबर्स में वो थोड़ी और बेहतर आ सकती है, ऐसा एक एंटिसिपेशन लगा के चल रहे हैं मॉर्गन स्टैनली और उनके अकॉर्डिंग शेयर में अभी भी बाय साइड की रेटिंग रही, करीब एक सौ चौवालीस रुपए के आसपास टारगेट रहेंगे। तो मेजरली पीएसयूज को लेकर काफी बुलिश दिखाई पड़ रहे हैं ब्रोकरेज हाउसेस।